हेलो फ्रेंस नमस्कार स्वागत है आपका मेरी चैनल और इन बन गिरो पर आज मैं आपके शांस शेयर करने वाली हूँ इटली ढोकला बहुत टेस्टि बनता है तो रेसिपी से पहले आपने मेरी चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो आप इससे सस्क्राइब कर ले ताकि ज जली देखते हैं सामगरी बेशन लिया है एक कप दही लिया है एटकर हर इमेज अधरक लहसन का पेश्ट बना लिया है हर अधनिया बारिक कटा हुआ मसाले एक बाउल लेंगे चन्नी लेंगे बेशन को हम चान लेंगे बेशन को हमने चान लिया है यह बेशन हमने घर की दाल का पिसा हुआ लिया है मार्केट की बेशन में मिलाबट होती है आप चाहे तो पैकिट का बेशन भी यूज़ कर सकते हम आप बैटर तयार करेंगे पेश्ट डालेंगे हरी मेज अद्रक लेसन का दही लेंगे दही हम आधिक अपलेंगे अरा धनिया लेंगे सबी को मिक्स कर लेंगे थोड़ा पानी भी लेंगे इसे अच्छे से मिला लेंगे बैटर अपने तयार कर लिया है नमक लेंगे स्वादन उसार हल्दी पाउडर लेंगे इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे सबी को में अच्छे से मिक्स कर दिया है तेल लेंगे एक टिवल स्पून इसे भी मिक्स कर लेंगे अब इसे पाच मिट के लिए रैस्ट करने देंगे इटली के साच लिये है सभी को हम तेल लगा की चिकन कर लेंगे इटली साच लेंगे गयस अन कर लिया है पानी लेंगे पानी को गरम होने देंगे पांच मिट के लिए इसे डखकर रख देंगे बैटर को पांच मिट हो गया है अब हम इनू लेंगे एक चमच इनू डालेंगे एक टेबल स्पून मिक्स कर लेंगे पीनू डालने के बाद हमें ज्यादा देन नहीं करने हैं बस सांचे में भरके रख देना है बनने के लिए तो बैटर हमारा तैयार है सभी सांचों में डाल देंगे एक चमच बटर हम सांचों को रख देंगे अब इसे ढखकर 30 मेट पकने देंगे 20 मेंट हो गया है अब हम इने चेक करेंगे अब इसे ठंडा होने देंगे अब हम डोकली की दस त्यार करेंगे तेल लिया है हमने जीरे डालेंगे राई लेंगे थोड़ी की हरा मिर्च डालेंगे कटी भी सेगी अब पाने लेंगे आधी गुलाब चीने लेंगे दो टेबल स्पून अब इसमें एक उबाल आने देंगे त्यार कोबाल आ गया है यह बनके तया है अब गैस बन कर देंगे ठंडे हो गए हैं अब हमें निकाल लेंगे हमारे इटली डोक लवन के तयार हैं देखिए कितने सौप्ट और मुलायम बने हुए हैं दोने तरफ से अच्छे सिके हुए हैं अब हम इनमें तड़का लगाएंगे तड़का पेंड लिया है तील गरम हो गया है राई लेंगे जीरा लेंगे अरेमिस लेंगे इटली डोकले बने के तयार हैं आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तैसे लाइक करें शेयर करें आप मेरे चाइब जाब लगाएंगे चैनल पर नए हैं तिससे सब्सक्राइब करने धन्यवाद